राजस्थान के कोटा शहर में शुक्रवार सुबह एक धार्मिक यात्रा के दौरान हाईटेंशन तार से झंडा टकराने की वजह से पंद्रह बच्चे करंट की चपेट में आ गए हैं। करंट लगने से झुलसे बच्चों को कोटा के महाराणा भूपाल सिंह अस्पताल में भर्ती किया गया है, जहां उनका इलाज किया जा रहा है। इसके बाद लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला और राजस्थान सरकार में मंत्री हीरा लाल नागर अस्पताल पहुंचे हैं। मंत्री हीरा लाल नागर ने मीडिया से बात करते हुए कहा, यह बहुत दुखदाई घटना है. बहुत छोटे छोटे बच्चे हैं. दो बच्चे ज़्यादा घायल हैं. एक सौ फीसदी जला है, एक पचास फीसद तक जला है. हमारी पहली कोशिश ये है कि सभी बच्चों को हर मुमकिन इलाज मिल जाए।
बहुत दुखदाई घटना है और बहुत ही छोटे छोटे बच्चे इसमें जो हादसा हुआ है उसमें शामिल हैं और उम्मीद भी नहीं जा की सकती। बहुत ही उनको देख करके ऐसा लगता है कि कोई पाँच छः साल से आठ साल, दस साल, बारह साल, चौदह साल के बच्चे हैं। तो एक एकदम कैसे उत्साह में वो जो जुलूस में थे, कोई हो सकता है किसी के हाथ में लंबा पाइप झंडा रहा होगा जिसके टच होने से ये घटना हुई है और उसके जो चिंगारियाँ निकली जिससे ज़्यादातर बच्चे उसमें झुलसने में आने से ये गंभीर घायल हुए हैं। दो बच्चे ज़्यादा घायल हैं, एक शत प्रतिशत है और एक पचास परसेंट है। प्रयास कर रहे हैं कि सबको हर मुमकिन सुविधाएं मिल जाए, दवाई की कोई कमी नहीं रही दी जाए, स्पेशल टीम बना करके और उनको देख करके और सुविधा दी जा रही है, कोई कमी नहीं आने देंगे और भगवान से प्रार्थना कर सकते हैं कि सब बच्चे जल्दी ठीक हो जाएं।
एक्शन की बात करते हैं सरकार की, जो भी लापरवाही।
देखिए, जो भी सबसे पहली प्राथमिकता तो ये है कि हम उनको हर मुमकिन इलाज मुहैया कराएं ताकि ये जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएं। जो हादसा हुआ है वो दुखदाई है और उसमें क्या कारण रहे हैं, क्यों हुए, इसके लिए मैंने अधिकारियों को कहा है, यहाँ के अधीक्षण अभियंता को भी निर्देश दिए हैं विभाग के को कि वो जांच करके जांच करे और प्रशासन भी अपने स्तर पर जांच करके और देखेगा कि ये क्यों हुआ है, उसके क्या कारण रहे हैं, कहाँ किसकी नेग्लिजेंसी रही है। अगर कोई इस प्रकार का कोई नेग्लिजेंसी है तो उसको भी हम जांच आने के बाद में देखेंगे कि क्या कार्रवाई हो सकती है।
कोटा रेंज के आई जी रविदत्त गौड़ ने घटना की जानकारी देते हुए बताया है, पंद्रह बच्चे झुलसे हैं, जिनमें एक बच्चे की हालत गंभीर बनी हुई है, जबकि एक बच्चा पचास प्रतिशत तक झुलस गया है। बाकी बच्चे बीस प्रतिशत तक झुलस गए हैं, जिनका इलाज चल रहा है। आई जी रविदत्त गौड़ बताते हैं, शहर की काली बस्ती में शनिवार से शिव कथा होने वाली थी। कथा वाली जगह पर जल लाने के लिए बच्चे और महिला पुरुष मंदिर जा रहे थे।
सबसे आगे चल रहे बच्चे के पास लोहे का पाइप था जिसमें झंडा लगा हुआ था। वो लोहे का पाइप ऊपर से गुजर रही हाईटेंशन लाइन से टच हो गया। वह बताते हैं, साथ चल रहे बाकी बच्चे उसे बचाने की कोशिश कर रहे थे, जिससे वह भी चपेट में आने से झुलस गए। इस मामले में फिलहाल कोई एफ I R दर्ज नहीं की गई है, हम जांच कर रहे हैं। Bureau report, Dastak live news.